नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के युग में गोरा रंग पाना हर व्यक्ति चाहता है। हम अपने चेहरे को आकर्षित बनाने के लिए बाजार में उपलब्ध ब्यूटी प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं, किंतु इन सभी के इस्तेमाल के बाद भी जब हमारे सामने परिणाम नहीं आते तो हम काफी निराश हो जाते हैं। आइए हम आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताने जा रहे हैं जिसको अपनाने के बाद आप चाहे लड़का हो या लड़की, सभी के चेहरे को गोरा, बेदाग और चमकदार त्वचा प्राप्त होगी। आइए जानते हैं वह कौन सा घरेलू नुस्खा है जिसको अपनाने से आप चमकदार और खूबसूरत त्वचा पा सकते हैं और इन घरेलू उपायों से आपको किसी भी प्रकार का साइड इफेक्ट नहीं होता है, क्योंकि यह पूरी तरह से आयुर्वेदिक होते हैं। तो चलिए दोस्तों जानते हैं क्या ये उपाय है। दोस्तों, इसके लिए आपको यहाँ पर सबसे पहले खाली बाउल लेना है और इस खाली बाउल में आपको सबसे पहले जो चीज लेनी है दोस्तों वो है यहाँ पर बेसन। दोस्तों, आपको इसमें एक चम्मच बेसन का ऐड करना है। बेसन लेकर दोस्तों अगली चीज जो आपको यहाँ पर लेनी होगी वो है एक अंडा आपको लेना है इस तरीके से। दोस्तों आपको एक अंडे को फोड़कर इसका जो सफेद वाला भाग निकाल लेना है और पीला भाग आपको इसका अलग कर देना है। इस तरीके से दोस्तों मैंने यहाँ पर इसका सफेद वाला भाग निकाल के तैयार रखा हुआ है। तो आपको एक अंडे का सफेद भाग पूरा इसमें ऐड कर लेना है। दोस्तों, अंडे के अंदर कुछ ऐसे गुण पाए जाते हैं जो हमारे चेहरे के दाग धब्बों को हटाकर हमारे चेहरे को काफी ग्लोइंग बनाता है। इससे हमारे चेहरे पर एक अलग ही निखार आता है, हमारा चेहरा काफी गोरा चमकदार दिखता है। हमारे चेहरे पर जो भी झुर्रियां होती हैं सारी इससे हट जाती हैं। अंडे का सफेद भाग हमारे चेहरे के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। फिर इसके बाद दोस्तों अगली चीज जो आपको यहाँ पर लेनी है वो है एक नींबू। आपको एक नींबू लेना है और इसे बीच में से आधा काट लेना है। फिर दोस्तों आपको आधे कटे हुए नींबू का रस पूरा इसमें ऐड कर देना है। दोस्तों, नींबू हमारे चेहरे पर ब्लीचिंग की तरह काम करता है। इससे हमारे चेहरे पर निखार आता है, हमारे चेहरे पर होने वाले दाग धब्बे हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाते हैं और हमारा चेहरा काफी गोरा और चमकदार बनता है। तीनों चीजें लेकर दोस्तों अब आपको इसे अच्छे से जो है मिक्स कर लेना है। दोस्तों इसे आपको काफी देर तक अच्छे से चलाते रहना है जिससे कि आपका थोड़ा अच्छे से ये पेस्ट बन के तैयार हो जाए। तो आप देख सकते हैं दोस्तों काफी अच्छे से आपको चलाना है इसका, इस तरीके से आपका पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही अच्छा पेस्ट बन के तैयार है। दोस्तों इसे जो लगाने का तरीका दोस्तों वो ये है, आप उंगलियों से इस तरीके से इस पेस्ट को लेकर अपने पूरे चेहरे के ऊपर इस तरीके से इसे अप्लाई कर लें।
इस तरीके से दोस्तों पूरे चेहरे पर लगाकर आप इसे 20 मिनट के लिए ऐसे लगा हुआ छोड़ दें। 20 मिनट बाद जब यह सूख जाएगा तब आपको इसे उंगलियों से इस तरीके से स्क्रब करते हुए इसे छुड़ाना है। इस तरीके से दोस्तों, ये मैं अभी आपको गीले पर करके बता रहा हूँ, आपको सूख जाने के बाद में इसे बिल्कुल स्क्रब करते हुए छुड़ा देना है। इसके बाद दोस्तों आप इसे सादा पानी से धोकर साफ कर लें। आपका चेहरा काफी ग्लोइंग और चमकदार दिखने लगेगा। आप देखो आपके चेहरे के जितने भी दाग धब्बे थे, काले निशान थे, काफी हल्के हो जाएंगे। अगर इस नुस्खे को आप एक हफ्ते तक लगातार कर लेते हैं तो आपका चेहरा बहुत ही सुंदर और चमकदार हो जाएगा। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों से शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल को अभी subscribe कर लें, जिससे कि नई नई वीडियो, नई नई जानकारी आप तक पहुंचती रहे। मैं आपके लिए फिर लाऊंगा कुछ ऐसा वीडियो। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।